जीवन में बच्चपन से बेहतर समय कोई नहीं होता, ना जान की परवाह ना जिन्दगी का खौफ, सब कुछ बेपरवाह ही बेपरवाह होता है। जीवन में बच्चों काफी जोखिम भरा है, जिसमें थोड़ा चूके तो जान भी जा सकती है। जान सांस लेने की समस्या भी हो सकती है। और तो और निकाल पाना बहुत मुश्किल होगा। पाइप इतने मजबूत भी हैं कि आसानी से तूटेंगे भी नहीं। कुल मिलाकर ये सब खत्रों से भरा है। वहीं जब बच्चों से बात की तो उन्होंने बताया कि घर में खेलने को खेलाने नहीं हैं तो हम इस तरह ही खेल लेते हैं। पर दोरगा कितने पड़ती हो उन्हों में तो इसमें क्या कर लोग तो मुझ निकलते हो जा आओ केसी मैं माइभ ऑनन पर प्यत्ताथे दमारा कि उयलते लिवको पैप से कश्की प्यत्यक करा लोग उंसे निकलतेज़कर हैं हैं और फंपार आप प्ड़ें। 8 साल की। लोग में पालगे। दूसरी में क्या कररे यो उसके जा पाइब हो? सबस्क्राइब जण सबस्क्राइब वे पड्रक बाइब आस पर भी जड़ी है जासे किऊ कर्देब ज बाइब ज बाइब मामला चाहे जो भी हो पर इतना तो तैय है कि किस तरह से लावारिस पड़े पाइप से बच्चों की खेलने में इनकी जान जो खिम में पड़ सकती है जा भी सकती है इसलिए शासन प्रशासन को चाहिए कि इन पाइपों को व्यवस्थित तरीके से रखवाएं पंजाब केसरी के लिए राजेश चौरसिया की ख़बर इन बच्चों को डर क्यों नहीं लगता ना जान का डर ना जिंदगी की परवा खिलोने नहीं तो जान जोखिम में डाल खेलते हैं बच्चे सड़क किनारे रखे पाइपों से आर पार निकलते हैं कभी भी हो सकता है कोई बड़ा हादसा हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद